नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। लोकसभा में आज लगातार दूसरे दिन अविश्वास प्रस्ताव पर जोरदार बहस हुई और rahul gandhi ने फिल्मी हीरो की तरह एंट्री लेते हुए कहा, जो शब्द दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं, तो आज मैं दिमाग से नहीं दिल से बोलना चाहता हूं। पर rahul gandhi दिल और दिमाग के खेल में ऐसे फंसे कि हर बार की तरह इस बार भी अपने बयानों में बुरे फंस गए। लगता है तैयारी पूरी नहीं थी और इसीलिए हर बार की तरह इस बार भी कंफ्यूज्ड नजर आए। rahul gandhi मोदी सरकार को मणिपुर मामले में घेरते घेरते ऐसे फंस गए कि अब उन पर ही एक्शन की बातें सामने आ रही है। rahul gandhi ने अपने भाषण में कहा कि मणिपुर में भारत माता की हत्या कर दी गई है। राहुल ने कहा कि इनकी राजनीति ने मणिपुर को नहीं, हिंदुस्तान को मणिपुर में मारा है, हिंदुस्तान का कत्ल किया गया है। rahul gandhi के इस बयान से smriti irani भड़क उठी और चुन चुनकर rahul gandhi के हर एक बयान का मुंहतोड़ जवाब दिया। तो कुल मिलाकर एक बार फिर rahul gandhi अपने बयानों से बुरे फंसे हैं। आज इसी पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
rahul gandhi कब समझदार नेता बनेंगे? इस तरह के बयान वो क्यों देते हैं?
देखिए, rahul gandhi ने पूरी तैयारी की और उसके बाद पहला शब्द क्या बोला कि दिल से बोल रहे हैं, दिमाग से नहीं। पहला सवाल तो यही उठता है कि क्या rahul gandhi के पास अब भी दिमाग है, इसका जांच होनी चाहिए। ये बड़ा सवाल है कि rahul gandhi दिमाग से कब बोलते हैं। जब जब बोलते हैं वो कहते हैं कि दिल की आवाज सुनो, क्योंकि दिल में दिमाग नहीं होता है। और आज भी उन्होंने संसद में यही बातें कही। अब अगर देखा जाए 2018 और 2023, 2018 में जब rahul gandhi ने संसद में बोला था और बोलने के बाद जो उनकी एक्टिविटी थी, वही एक्टिविटी फिर से 2023 में भी देखने को मिली है।
बिल्कुल आपने सही कहा, जो इस बार एक्टिविटी दिखी है उसकी तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखाते हैं। तो rahul gandhi हर बार कुछ ऐसा कर जाते हैं जो चर्चा का विषय बन जाता है और rahul gandhi की राजनीति पे सवाल खड़े करता है। पीएम मोदी को गले लगाना से लेकर आंख मारने की कहानी rahul gandhi की एक बार फिर से चर्चा में आ गई है और इस बार तो rahul gandhi एक कदम आगे निकल गए। दरअसल जब rahul gandhi अपने अविश्वास प्रस्ताव भाषण के बाद लोकसभा परिसर से बाहर निकल रहे थे तो उनकी कुछ फाइलें गिर गई थी। जैसे ही वो उन्हें उठाने के लिए झुके, कुछ सांसद उन पर हंस पड़े।
इस पर rahul gandhi ने बीजेपी सांसदों की तरफ flying kiss दिया और हंसते हुए बाहर चले गए। rahul gandhi की इस हरकत को लेकर बीजेपी की 22 महिला सांसदों ने स्पीकर ओम बिरला को पत्र लिखकर शिकायत दर्ज कराई है। उन्होंने कहा है कि सीसीटीवी फुटेज निकालकर जांच की जाए और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। smriti irani ने भी इसे अभद्र करार दिया है। इस तरह की हरकतें rahul gandhi आखिर क्यों करते हैं?
क्योंकि इन्हें पता ही नहीं है कि यह अभद्रता है। ये जो संस्कृति का सवाल है जिसमें देखा जाता है भारत, हिंदुस्तान, सनातन संस्कृति, इसमें किन बातों को, किन इशारों को, किस तरीके के व्यवहार को सभ्य माना जाता है और किस तरीके के व्यवहार को असभ्य माना जाता है। वहां तो संसद का सवाल है, संसद के अंदर तो मर्यादा का ख्याल रखना चाहिए, ये संसदीय परंपरा कहती है। लेकिन सिर्फ संसद की बात अगर छोड़ भी दे तो भारतीय परंपरा, भारतीय संस्कृति, सनातन संस्कृति क्या कहता है इन बातों के बारे में? क्योंकि हिंदुस्तान में सनातन संस्कृति में कहीं भी flying kiss जैसे जो इशारे हैं उसको सभ्य तरीका नहीं बताया गया है। ये जो तरीका है वो पश्चिमी सभ्यता की देन है। और rahul gandhi और हिंदुस्तान की जो बात कर रहे थे आज, rahul gandhi और हिंदुस्तानी सभ्यता में उतना ही अंतर है जितना कि एक समुद्र और हिमालय पहाड़ के ऊंचाई और गहराई के बीच है, क्योंकि दोनों में कहीं भी तालमेल नहीं दिखाई पड़ता। अगर rahul gandhi की हर एक्टिविटी को देखें, उनके रहन सहन, खान पान, तरीके जो पर्दे के पीछे हैं और जो पर्दे के सामने हैं। पर्दे के सामने क्या होता है कि ये चूंकि एक पब्लिक फिगर है, प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बनने की तैयारी कर रहे हैं, कांग्रेस के बड़े नेता हैं, अध्यक्ष रह चुके हैं, सांसद हैं, और ऐसे में उनको दिखाना होता है कि हम कम से कम भारतीय संस्कृति के साथ जुड़े हैं, भारत के ही हैं, विदेशी नहीं हैं। जो उनके ऊपर बार-बार आरोप लगता रहा कि एक विदेशी मूल की महिला के जो बेटे हैं rahul gandhi, उनमें ज्यादातर असर विदेशी संस्कृति का है, यूरोपियन संस्कृति का है। इसलिए दिखाने के लिए वो बाहर में जो छवि प्रदर्शित करते हैं वो छवि उसके अंदर नहीं है। ये अगर देखा जाए तो संसद में जो ये व्यवहार किया गया, अगर उन पर हंसा गया या उनसे कुछ भी उम्मीद की जा रही थी इस बात को लेकर कि जब rahul gandhi की फाइल गिरी, कुछ लोगों ने मजाक किया या हंसा, तो उसके बाद प्रतिक्रिया क्या हो सकती है। अगर हम हिंदुस्तानी संस्कृति के अनुसार देखें तो वो उठते हुए मुस्कुरा सकते थे, उठते हुए कुछ प्रणाम का इशारा कर सकते थे, कोई और तरीके का इशारा कर सकते थे, लेकिन उन्होंने flying kiss दिया। flying kiss ये पश्चिमी सभ्यता की देन है जो बॉलीवुड से चलता हुआ भारतीय सभ्यता में किसी तरीके से एक पीढ़ी में घुसता जा रहा है। और rahul gandhi यही करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि rahul gandhi की परवरिश जो है वो विदेशी तरीकों से हुई है। उनके अंदर से जो सांस्कृतिक संघर्ष चल रहा है, दिखाने वाला अलग और करने वाला अलग, उसी का अंतर यहां संसद भवन के अंदर दिखाई पड़ा लोकसभा में जब उन्होंने flying kiss दिया। तो पहली बात तो यह है कि संसदीय परंपरा के खिलाफ है और संसदीय परंपरा के खिलाफ है, उसके लिए कंप्लेन होगा। दूसरी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी की महिला सांसद, जैसे कि पहले भी ऐसे मामले आ चुके हैं, जबकि आजम खान ने संसद के अंदर कुछ ऐसी आपत्तिजनक टिप्पणियां की थी और कुछ और सांसदों के ऊपर भी उसके खिलाफ भी कार्रवाई हो चुकी है। rahul gandhi की भी बात यही है, आप किसी महिला के तरफ या फिर सार्वजनिक जगह पर जहां पर महिला पुरुष दोनों हैं, अगर कुछ ऐसे इशारे करते हैं जिससे किसी महिला को परेशानी होती है, अनकंफर्टेबल होती है, तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए, इसलिए शिकायत की गई है। लेकिन कांग्रेस में जब से rahul gandhi ने एक तरीके से कांग्रेस को अनऑफिशियली हैंडल करना शुरू किया है, इन बातों का कोई ध्यान नहीं रहता है। जैसे कि पिछले दिनों जो असम की कांग्रेस की यूथ विंग की जो महिला थी, उन्होंने भी शिकायत की थी कि किस तरीके से उनको बुलाने का तरीका अलग है, गलत तरीके से इशारा किया जाता है और कांग्रेस के अंदर इसकी जांच होनी चाहिए कि क्यों उनके साथ ऐसे व्यवहार किए जाते हैं। उस पर भी कांग्रेस में चर्चा हुई और rahul gandhi जैसे लोगों ने कहा कि यह व्यवहार सामान्य है। अगर किसी महिला के साथ बोला जा रहा है कि तुम वोडका पी के सोती हो, सुबह में क्या करती हो, ऐसे क्यों आती हो, तो ये एक सामान्य व्यवहार कांग्रेस की संस्कृति में बन गया है, क्योंकि rahul gandhi उसी पश्चिमी संस्कृति को यहां पर लागू करने की कोशिश करते हैं, भले ही संसद के अंदर भारत माता की बात बोले, हिंदुस्तान की बात बोले।
लेकिन भारत माता का जिक्र करना, मणिपुर से जोड़ना, ये कैसा बयान है?
क्योंकि देखिए, ये जो अविश्वास प्रस्ताव लाया गया, इस अविश्वास प्रस्ताव को लाने के पीछे का मकसद क्या था? अगर यह अविश्वास प्रस्ताव की पूरी प्रक्रिया को देखें और जो इसका परिणाम होगा उस पर नजर डालें तो यह पता चल जाएगा कि अविश्वास प्रस्ताव संसद के अंदर जो लाया गया उसमें विपक्षी पार्टियों का मकसद यह हो ही नहीं सकता कि सरकार को कोई खतरा हो। जिस पार्टी के पास अकेले 300 से ज्यादा सांसद हैं लोकसभा के अंदर, जिस पार्टी के गठबंधन सहयोगी को मिलाकर 333 सांसद हैं, जो अपोजिशन पार्टी सब मिला के एक सौ सैंतालीस सांसद रखती है, उसमें भी कई पार्टियां इनके साथ नहीं है। तो उस पार्टी जो पूरे विपक्षी गठबंधन मिलकर अगर अविश्वास प्रस्ताव लाते हैं तो ये तो तय है कि वो अविश्वास प्रस्ताव गिर जाएगा, वो पास नहीं हो सकता। तो फिर मकसद क्या था? मकसद यही था कि अविश्वास प्रस्ताव के बहाने अपने जो पुराने जो तरीके हैं अभी मानसून सत्र के दौरान चल रहे हैं कि ये लोग हंगामा करने की कोशिश करते रहे, पूरे सत्र के दौरान इन्होंने मणिपुर का मुद्दा उठाया और सत्र को चलने नहीं दिया। अब इन लोगों के पास दो ही उपाय था कि लोगों को कैसे जवाब दें कि हम भी कुछ कहना चाह रहे थे और संसद को चलाना चाह रहे थे। इसके लिए एक तरीका लाया गया कि जब अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे तो उसमें हमें बोलने का मौका दिया जाएगा। सभी पार्टियों के लिए टाइम निर्धारित किया जाता है कि कितना समय किसके लिए दिया जाएगा, उसके अनुसार हम अपनी बात रखेंगे और उन बातों में एक ही व्यक्ति को टारगेट किया जाना है और वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। क्योंकि इन लोगों ने इतने दिनों में जितनी भी रणनीति बनाई उसका अंतिम तौर पर जो परिणाम निकला है वो यही निकला कि अगर भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देनी है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि को कमजोर करो, उनकी छवि को नुकसान पहुंचाओ। और इन लोगों के पास इतने समय में कोई ऐसा बड़ा मुद्दा नहीं मिला जिसके बाद ये कह सकते हैं कि उस पर पीएम मोदी को घेरा जाए। भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा रहा है। यूपीए वन, यूपीए टू के समय में भी भारतीय जनता पार्टी ने भी कांग्रेस के खिलाफ जो भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे उसके पीछे सीएजी की रिपोर्ट थी, उसके पीछे सीबीआई और ईडी की जांच थी, उसके पीछे सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले थे। लेकिन जब इन लोगों ने भ्रष्टाचार के आरोप लगाना शुरू किए, चाहे राफेल के मुद्दे पर हो, सुप्रीम कोर्ट से भी सरकार को क्लीन चिट मिली, कहीं से कोई भ्रष्टाचार के सबूत नहीं मिले। जितने भी बड़े आरोप भ्रष्टाचार की बात ये लोग करते हैं वो छुपे तौर पर करते हैं। अब मुद्दा क्या है? मुद्दा है ऐसे एक आइडियलिस्टिक व्यवहार को दिखाना जो कभी पूरा नहीं हो सकता। हिंदुस्तान जैसे मुल्क में अगर किसी प्रदेश में अशांति है, किसी दूसरे प्रदेश में अच्छी व्यवस्था है, तो वो बैलेंस करने की कोशिश की जाती है। लेकिन जब ये अविश्वास प्रस्ताव लाए तो इन लोगों का टारगेट था मणिपुर से शुरू करो और फिर वही पुराना व्यवहार, लोकतंत्र कैसे चल रहा है, फेडरल सिस्टम कैसे चल रहा है, मोदी सरकार क्या-क्या काम कर रही है, क्यों नहीं देश को संभाल पा रही है, इन मुद्दों पर चर्चा करना था। और इसीलिए पूरा का पूरा मकसद ही यही था कि कैसे भी पीएम मोदी को बदनाम किया जाए। और जब भारत माता की जय की बात होती है तो ये भारतीय जनता पार्टी के ज्यादातर नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर मंच पर ये बात बोलते हैं। अब भारत माता वो बोलते हैं तो इन्होंने भारत माता की हत्या की बात कर दी। वो हिंदुस्तान को एक करने की कोशिश करते हैं, इन्होंने हिंदुस्तान की आवाज दबाने की बात विदेशों में की और यहां हिंदुस्तान की हत्या की बात कर दी। मतलब मणिपुर की जब बात हो रही है तो आप ये बता रहे हो कि मणिपुर को भारत से अलग बता दिया गया है पीएम मोदी की नजरों में। अब पीएम मोदी वहां पर जाए या न जाए, amit shah जाए या न जाए, वो देश के प्रधानमंत्री हैं, देश के गृह मंत्री हैं और व्यवस्था संभालना उनका काम है, वो व्यवस्थाएं संभाल रहे हैं।
लेकिन प्रधानमंत्री और गृह मंत्री की तुलना तो ये रावण से कर देते हैं।
क्योंकि इनके पास राम और रावण के बीच के अंतर को समझने की क्षमता है ही नहीं। जो व्यक्ति यही नहीं समझ पाया हो कि रामायण में क्या-क्या लिखा है, उनके कैरेक्टर कौन-कौन से हैं और कैरेक्टर के बीच अंतर क्या है, जो इस संस्कृति को समझ ही नहीं पाया, जो उस ग्रंथ को कभी पढ़ा नहीं हो, उसको कैसे पता चलेगा कि रावण की क्या भूमिका थी और भगवान श्री राम की क्या भूमिका थी।
जी।
ये तो सिर्फ सामान्य तरीके से ये जो दहन होता है, रावण का पुतला जलाया जाता है, उस समय नाम सुने होंगे कि रावण कोई था जिसको बुराई का प्रतीक बताया जाता है, लेकिन उसके आगे की चीजों को इनसे मतलब नहीं है। इसीलिए जो सामने आया उसकी तुलना उसके साथ कर दिया। रावण तो आजकल विपक्ष की पार्टियां बनी हुई है जो बुराई को साथ में लेकर, जो चोर लुटेरों के संगठन है, जिसको बार-बार जिक्र किया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक-एक करके बताया है कि ये जितनी पार्टियां हैं वो कैसे कहीं ना कहीं करप्शन में लीन है, करप्शन किए हुए है। टोटल उन्होंने आंकड़ा भी दिया, 20 लाख करोड़ का करप्शन इन लोगों ने किया है, भ्रष्टाचार किया है। अब ये जो सारी की सारी पार्टियां भ्रष्टाचार की है, परिवारवाद वाली है, ये सारी जब इकट्ठा होगी तो इन लोगों को सामने वाले पर अटैक करने के लिए एक कैरेक्टर चाहिए होता है, वो कैरेक्टर इन्होंने शामिल कर दिया। लेकिन जवाब भी उसका उसी नजरिए से मिला है, क्योंकि ये जो पार्लियामेंट में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, ये लाया ही इसलिए गया है कि पूरे देश के परसेप्शन के ऊपर हमला करो। ये जो अवधारणा चल रही है उसमें नई अवधारणा बनाने की कोशिश करो कि विपक्ष किस तरीके से सरकार को इशारा कर रही है, संकेत दे रही है अच्छे काम करने के लिए, लेकिन इनका दाव उल्टा पड़ गया है। परसेप्शन इनके बदले भारतीय जनता पार्टी पीएम मोदी के तरफ जाता दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि इनके वक्ता कुछ सवालों में उलझ गए और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने, सांसदों ने जिस तरीके से एक-एक पार्टी और एक-एक जो गठबंधन के सहयोगी हैं उनके आपसी कलह, आपसी तरीके, स्वार्थ और जिस तरीके से ये लोग आगे काम करने वाले हैं, उन सारी बातों की चर्चा की है। उससे लोगों ने समझ लिया कि ये जो स्वार्थी संगठन है, गठबंधन है, वो विकास के लिए नहीं, विकास को रोकने के लिए एक होकर बैठी है। और इसलिए rahul gandhi जो उद्देश्य लेकर गए थे वो उद्देश्य तो पूरा नहीं होगा, लेकिन एक और तमगा इनके ऊपर लग गया कि एक बार अपनी बात कहो और जब दूसरे की बात सुनने की जरूरत हो तो उस समय छोड़कर भाग जाओ। मंच छोड़ने की बात तो सुने थे, ये संसद छोड़कर ही चले गए अपनी बात बोलने के बाद। अगर आप किसी पर आरोप लगाते हो तो आपके पास सुनने की भी क्षमता होनी चाहिए। अगर सुनने की क्षमता नहीं है तो इसका मतलब है कि आपका व्यवहार लोकतांत्रिक नहीं है, डेमोक्रेटिक नहीं है। जो डेमोक्रेसी की हत्या की बात कर रहे हैं, उन्होंने सबसे ज्यादा डेमोक्रेसी की हत्या की है और ये आज साबित हो चुका है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो rahul gandhi ने आज लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर अपनी बातें रखी हैं, पर तैयारी हर बार की तरह अधूरी थी। एक बार फिर rahul gandhi अपने बयान, अपनी हरकतों से बुरे फंस गए हैं। अब देखना होगा rahul gandhi पर क्या एक्शन लिया जाता है। आप अपनी राय कमेंट करके लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।